क्या हार्दिक पांधिया की लाइफ में हुई नई प्यार की एंट्री? नताशा स्टानकोवे के साथ अपना डिवोस अनाउंस करने के विदिन वन मंथ क्या हार्दिक को मिल गया है कोई खास? यूजर्स को लगता है कि हार्दिक ने नताशा को शादी में धोका दिया और अब वो बिटिश सिंगर जैस्मिन वालिया के साथ वेकेशन एंजॉई कर रहे हैं इन ग्रीस एक तरफ तो हार्दिक और नताशा के बीच सेपरेशन की वज़ा अब भी सामने नहीं आई है लोगों को इस बात का हिंट तब मिला जबरों ने देखा कि हार्दिक और जैस्मिन दोनों ग्रीस में वेकेशन मना रहे हैं और उनके आइडेंटिकल फोटोस में ये कनफर्म कर दिया है कि वो एक ही लोकेशन पर है कुछ इगल आइड नेटिसन्स ने नोटिस किया है कि हार्दिक और जैस्मिन ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर एक ही पूल साइट से फोटोस शेयर किये हैं जहां बैग्राउंड में ग्रीस का खुबसूरत लांस्केप था अब देख सकते हैं जैस्मिन वालिया का ये रीसेंट इंस्टाग्राम पोस्ट जिसमें ब्लू बिकिनी और ब्रीजी ब्लू शिर्ट में उनका सल्ट्री अंदास देखने लाएक है पिक्चर में वो पूल के पास पोस्ट कर रही हैं जबकि बैग्राउंड में स्टनिंग माइको नोस का सीन था उन्होंने अपने लुप को वाइट ब्रिंट स्ट्रॉ हाट और ओर साइज़ संग्लासस के साथ कम्प्लीट किया जो उनके शीक वेकेशन वाइब्स को और भी इन्हांस कर रहा था इसके कुछी देर बाद हार्दिक पांजया ने भी अपना एक वीडियो पोस्ट की अज्रस में उन्हें उसी सेम पूल के असपास देखा गया इस दोरान वो क्रीम कलर्ड पैंज, पैंटन शर्ट और संग्लासस में कैश्वल लेकिन फैशनिबल लग रहे थे वल हार्दिक और जैस्मिन के पोस्ट के मैचिंग बैग्ग्रांज ने फैंस में क्यूरोसिटी और बढ़ा दी वहीं जब जैस्मिन ने हार्दिक के विजियो को लाइक किया तो दोनों के alleged dating rumors और तेजी से बढ़ गए इसके अलावा क्रिकिटर हार्दिक पांजय ने भी जैस्मिन के recent photos को लाइक किया है जिसमें ग्रीस की भी एक photo channel है जिसमें वो black outfit में dazzling लग रही है ऐसे में दोनों के instagram पर एक दूसरे को follow करने से rumors और भी intensify हो गए है social media users भी jump करन posts पर अपना reaction देने लगे हैं और एक user ने जैस्मिन की bikini photo पर comment किया और लिक हार्दिक पांजय और यूजर ने प्लेफुली पूछा यानि लोग दोनों के एक साथ relationship में होने को लेकर कही न कहीं शौर है और बता दे नताशा और हार्दिक की शादी को अल्मोस चार साली हुए थे दोनोंने हिंदो और क्रिस्टिन ट्रेडिशन से 31st में 2020 को शादी की थी और उन्होंने फेबरवरी 2023 में अपने वाउस को रिन्यू किया था इस साल में में उनके split की अफ़ाइं शुरू हो गई जब नताशा ने अपने इंस्टाग्राम प्रफाइल से पांध्या सरनिम ज्रॉग किया इसके बाद फिर कपल ने जुलाई में एक joint statement के थू अपने separation को confirm किया और कहा कि उनका ये decision mutual है और उनके family के best interest में है जबकि अपनी statement में कपल ने बेटे अगस्ते की co-parenting पर भी जोर दिया नताशा पिछले महीने ही अपने hometown सर्विया वापस चली गई अपने बेटे के साथ